पुलीस कस्टडी देने के लिए बोला है तो आज आदिल खान दोरानी को आथरोड जेल से वापिस लाया जाएगा रिमांड में पेश किया जाएगा और आगे फिर कोट क्या करते वो अभी हमें पता नहीं है हम अलड़ी बहुत सारे प्रूफ दे चुके हम खाली कोट में यही रिक्वेस्ट करेंगे और सरकारी वकील भी यही रिक्वेस्ट करेंगे कि उसको पुलीस कस्टडी जादा से जादा दिन दी जाए मैसूर पुलीस का क्या रूल रहने वाला है मैसूर पुलीस एप्लिकेशन करेगी क्योंकि उनको भी उसकी कस्टडी चाहिए अब वो कोट पर डिपेंड करता है कि किसे कस्टडी देते हैं अब कोट में डिपेंड करता है जैसे फाल गुने ने कहा कि उशिवारा पुलीस सेशन या मैसूर पुलीस अभी देखते हैं क्या होता है मैसूर पुलीस का कुछ बायाना कोई नया केस नहीं हम कोट में बोलेंगे अभी कुछ बोल के मतलब नहीं है जो भी केस है हमारी एफायर है फर्दर स्टेट्मेंट में वही हमारी केस जज ने चुटी मारी है अगर उनके वकील ये कह रहे है तो केस जीतने का ये तरीका नहीं है आप लीगली जाओ और अच्छी तरीके से प्रिंसिपली काम करो मॉरल और प्रोफेशनल एथिक्स कुछ होते है अगर आपके हाथ से बाजी निकल रही है इसका मतलब ये नहीं है कि आप जूट बोल रहे हो धंकी देने के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं है और क्यूं देंगे धंकी जब हमें कोट से जस्टिस मिल रहा है कोट में हम मेहनत कर रहे है कोट से हमें सारी चीज़े हम लीगली जा रहे तो हमें इलीगल काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है यह सब पैतर हैं ना हारने वालों के होते जीतने वाले कोट में जवाब देते हैं इसाल चीज़ों में बात नहीं जो मैं में ज्यादा नहीं बूल सकते हैं वह उशिवारा पुलिस मेरी अड्वोकेट शुग नहीं जी और कोट काम कर रहे हैं और मुझे बहुत जोर से हसी आ आदिल के कैसे जुटे इल्जाम लगा रहे हैं एक बात मैं बोलूँ एक बात बोलूँ उनकी तरफ से जो आता है जो उनको स्टेटमेंट देने है देने दीजिए हमें उसका जवाब नहीं उनके पास काईदा है और आदिल तो जेल में तो किसे धमकी दी उनके वकील को दी क् और उनके वकील वकील तो उनको उनकी मॉम को ठीक है इतने दिन नहीं दी धमकी आज उनकी मॉम को धमकी जा रही है मेरा तो मैं फोन करती है उनके ममी डेड़ी फोन ही नहीं उठाते काड़ देते बात नहीं करना चाहते मैं एक बार मुझसे बात तो करें कि वो कह तो से कि आपका बेटा साथ आठ दिन से जेल में आप लोग मिलने भी नहीं आए हो उनको दूसरी बात राखी को अगर धमकी देनी होती या दिलवानी होती न तो आज कोट के धक्के जो खा रही है पुलीस टेशन और कोट के धक्के खा रही है न वो नहीं खाते और हमारे पास भी इत इतना टाइम नहीं है कि हम यही सब करते रहें वो मुझे वो मैंबाद में बात करते हैं